Aaj Ki Is video में हम जानेंगे Laptop Me Screenshot Kaise Lete Hain, यानी कि अगर आपके पास भी लैपटॉप है और उसमें आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो Laptop Me Screenshot कैसे लिया जाता है, जानने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। मैं आपको दो तरीके बताने वाला हूं और दोनों ही सबसे बेस्ट तरीके हैं। एक तरीका है माउस से और एक तरीका है कीबोर्ड से। सबसे पहले माउस से देख लीजिए और फिर मैं कीबोर्ड से बताऊंगा। तो हम यहाँ पे विंडो बटन में जाते हैं, आपको विंडो बटन प्रेस करना है और आपको सर्च करना है यहाँ पे पे स्निपिंग टूल। Screenshot सर्च नहीं करना है, स्निपिंग टूल सर्च करना है। सर्च करोगे तो आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आपको मिलेगा न्यू। न्यू पे आइए, एक प्लस का आइकन आपके पास बन के आ जाएगा। आपको उस एरिया को सिलेक्ट करना है जहाँ का स्क्रीनशॉट आप लेना चाहते हो। मैं पूरा स्क्रीनशॉट लेना चाहता हूँ तो मैं इसे कॉर्नर पे लेके जाता हूँ और इसे यहाँ से पकड़ के नीचे की तरफ कर देता हूँ। हमारा स्क्रीनशॉट आ चुका है, हम इसे सेव करना है तो यहाँ पे आपको मिलेगा सेव ऑप्शन, इस पे आइए, थोड़ा सा वेट करिए, आपको मिलेगा यहाँ पे डेस्कटॉप, इस पे डेस्कटॉप पे सेव करिए। आपको मिलेगा सेव एज टाइप, आप इसे जे पी जी कर सकते हैं या पी एन जी कर सकते हैं। जे पी जी करिएगा और सेव कर दीजिए। तो ये हो चुका है, आपका स्क्रीनशॉट यहाँ पे आ जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ एक और तरीका। तो आपको यहाँ पे अपने कीबोर्ड पे देखना है, आपको मिलेगा एफ एन, विंडो और ऑल्ट। तो आपको एफ एन और विंडो बटन दोनों दबाए रखने हैं, इन दोनों बटन को दबाए रखें और आपको मिलेगा आपके कीबोर्ड पे प्रिंट स्क्रीन। ध्यान से देखिए, प्रिंट स्क्रीन मिलेगा, आप इसे प्रेस करें और आपका स्क्रीनशॉट हो जाएगा। मैं दोबारा करता हूँ, दो तीन बार करता हूँ, तीन बार कर लिया टोटल मैंने। अब इस स्क्रीनशॉट को ओपन कैसे करना है, इसके लिए आपको this P C या my computer open करना है। ये रहा this P C. Open करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पिक्चर्स का। This P C में आके फोल्डर में आइएगा, यहाँ पे पिक्चर्स में क्लिक करें, आपको मिलेगा यहाँ पे स्क्रीनशॉट का फोल्डर, इस पे आइए और आपका स्क्रीनशॉट यहाँ पे आ जाएगा। आप देख पा रहे हैं, शायद आप समझ गए होंगे इस तरीके को। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।